Friends, this is Anil and welcome to SUN 7H. दोस्तों, सभी विभागों के रिक्त पदों को जल्द भरा जाएगा। उप मुख्यमंत्री माननीय तेजस्वी यादव ने कल एक नियुक्ति पत्र वितरण समारोह में बोल रहे थे। दोस्तों, माननीय मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने भी कहा कि जितने भी रिक्त पदे हैं उस पद को जल्द से जल्द भरा जाए सभी विभागों में। दोस्तों, उप मुख्यमंत्री ने कहा महागठबंधन सरकार की यह जिम्मेवारी है कि सभी चेहरे पर मुस्कान बनी रहे। दोस्तों, उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव ने गुरुवार को कहा कि बिहार सरकार का यह प्रयास है कि सभी विभागों के रिक्त पदों को जल्द भरा जाए। हर विभाग ने नियुक्ति पत्र वितरण का काम शुरू किया है। देश की सबसे बड़ी समस्या बेरोजगारी है। मुख्यमंत्री सचिवालय स्थित संवाद कक्ष में उर्दू अनुवादकों व अन्य नव नियुक्त कर्मियों को नियुक्ति पत्र दिए जाने के मौके पर आयोजित कार्यक्रम में उप मुख्यमंत्री ने यह बात कही। उन्होंने यह भी जोड़ा कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के नेतृत्व में बिहार में अमन और भाईचारा कायम रहेगा। उप मुख्यमंत्री ने कहा कि महागठबंधन सरकार की यह जिम्मेवारी है कि सभी चेहरे पर मुस्कान बनी रहे। नव नियुक्त उर्दू अनुवादकों को उन्होंने यह नसीहत दी कि जिन्हें जो जिम्मेवारी मिली है उस पर ठीक ढंग से काम करें। वित्त मंत्री विजय कुमार चौधरी ने इस अवसर पर कहा कि नीतीश कुमार के नेतृत्व में बिहार में उर्दू को बढ़ाने का काम हुआ है। यहाँ अब हर विभाग में नियुक्ति का अभियान चल रहा है। उर्दू अनुवादकों की नियुक्ति कोई सामान्य नियुक्ति नहीं है, यह बहुत ही संवेदनशीलता का काम है। उनके माध्यम से लक्षित समुदाय तक सरकार की नीति को पहुंचाना है। उर्दू जुबान किसी एक समुदाय की भाषा नहीं बल्कि तहजीब की भाषा है। इस मौके पर अल्पसंख्यक कल्याण मंत्री जमा खान, सूचना प्रौद्योगिकी मंत्री इजराइल मंसूरी व मुख्य सचिव आमिर सुबहानी ने भी अपने विचार रखे। मौके पर मुख्यमंत्री के प्रधान सचिव दीपक कुमार, मंत्रिमंडल सचिवालय विभाग के अपर मुख्य सचिव डॉक्टर ए सिद्धार्थ, मुख्यमंत्री के सचिव अनुपम कुमार, ओएसडी गोपाल सी सुन्नी वक्फ बोर्ड के अध्यक्ष इरशादुल्लाह, सिया वक्फ बोर्ड के अध्यक्ष सैयद अफजल व हज कमेटी के अध्यक्ष भी मौजूद थे। वहीं दोस्तों, शिक्षक बहाली को लेकर के आज से फिर से आंदोलन शुरू किया जा रहा है। मुख्यमंत्री, उप मुख्यमंत्री लगातार हर समारोह में बोल रहे हैं कि जितने भी रिक्त पद हैं उन रिक्त को जल्द से जल्द भरा जाएगा, कार्रवाई की जा रही है। वहीं शिक्षक बहाली को लेकर के नाराज अभ्यर्थी सातवें चरण के लिए को जल्द से जल्द प्रारंभ करने के लिए आज से पटना के गर्दनी बाग में आंदोलन पर बैठे हैं। दोस्तों, राज्य के प्रारंभिक विद्यालय में शिक्षक बहाली को मांग को लेकर शुक्रवार को शिक्षक अभ्यर्थियों द्वारा अनिश्चितकालीन आंदोलन शुरू होगा। इसकी जानकारी बिहार प्रारंभिक युवा शिक्षक संघ के प्रदेश अध्यक्ष दीपांकर गौरव तथा नितेश पांडे ने दी है। उन्होंने बताया कि 26 मई को ही जुलाई के अंत तक नियोजन के लिए विज्ञापन जारी करने का आश्वासन दिया गया था, लेकिन अभी तक सातवें चरण का नियोजन शुरू नहीं किया गया है। दोस्तों, शिक्षा विभाग की तरफ से और अखबार की माने तो ये बात पहले ही क्लियर हो चुकी है कि पहले माध्यमिक और उच्च माध्यमिक की रिक्ति आने वाली है दोस्तों, जो कि आपकी दिसंबर में इस नोटिफिकेशन आने की पूर्ण चांसेज है। नवंबर महीने में कैबिनेट बैठक में इसकी स्वीकृति ली जाएगी। जो नई नियमावली बनी है दोस्तों, उसकी नवंबर में और दिसंबर में नोटिफिकेशन आने की बात कही जा रही है। दोस्तों, इसी को देख करके आने वाली सातवें चरण की वैकेंसी को देख करके सरकार छठे चरण में जो नवनियुक्त शिक्षक हैं दोस्तों, उनके प्रमाण पत्र जल्द से जल्द वापस करने के लिए लेटर निकाल रही है। सचिवालय की तरफ से लेटर निकल चुका है कि 15 नवंबर तक हर हाल में सभी नवनियुक्त शिक्षकों के ओरिजिनल सर्टिफिकेट जो नियोजन इकाई में जमा है दोस्तों, उसे जल्द से जल्द अभ्यर्थी को वापस कर दिया जाए। और इसकी पहल भी हो रही है। कई ज़िले में तो नवनियुक्त शिक्षकों को प्रमाण पत्र वापस भी कर दिया गया है और कई ज़िले में डेट जारी कर दिया गया है। जिला की तरफ से जारी किया जा रहा है दोस्तों, पंद्रह नवंबर से पहले का डेट है। कई ज़िले के तरफ से डेट जारी कर दिया गया है। ये पटना का है, यहाँ पे सात नवंबर से आपका प्रमाण पत्र वापस का कार्यक्रम तय किया गया है। सात से लेकर के चौदह तक प्रत्येकांश जिले के तरफ से ये शेड्यूल जारी कर दिया गया है और जहाँ पे शेड्यूल जारी नहीं किया गया दोस्तों, एक से दो दिन के अंदर वहाँ भी शेड्यूल जारी कर दिया जाएगा। और पंद्रह नवंबर से पहले सभी नवनियुक्त बयालीस हज़ार शिक्षकों को उनके ओरिजिनल जो सर्टिफिकेट है उन्हें वापस कर दिया जाएगा। दोस्तों, सातवें चरण को देखते हुए ही यह प्रक्रिया पूरी की जा रही है कि सभी प्रमाण पत्र वापस हो जाएंगे और उसके बाद सातवें चरण की जो प्रक्रिया आएगी तो उसमें किसी भी अभ्यर्थी को फॉर्म डालने में किसी भी तरह का कोई समस्या ना हो। वहीं अगली खबर आ रही है दोस्तों, प्रारंभिक शिक्षकों के वेतन के लिए बारह सौ अंठावन करोड़ रुपया जारी हो गया है दोस्तों। राशि प्राप्ति के 24 घंटे के अंदर करना होगा भुगतान और अनियमितता हुई तो डीईओ और डीपीओ की होगी जवाबदेही। दोस्तों, सितंबर के वेतन की 1190 करोड़ की राशि जारी करने के अगले ही दिन शिक्षा विभाग ने राज्य को प्रारंभिक विद्यालयों में समग्र शिक्षा के अंतर्गत कार्यरत शिक्षकों के लिए अक्टूबर के वेतन के लिए भी पैसे जिलों को दे दिए गए हैं। दोस्तों, गुरुवार को बारह सौ अंठावन करोड़ रुपए जारी करते हुए 24 घंटे के अंदर वेतन भुगतान का आदेश दिया गया है दोस्तों कि 24 घंटे के अंदर वेतन का भुगतान किया जाना चाहिए। बिहार शिक्षा परियोजना परिषद के राज्य परियोजना निदेशक असंगबा चुबा आओ ने बारह सौ अंठावन करोड़ तीस लाख पच्चीस हजार सात सौ रुपये जिले जिलों को उपलब्ध कराते हुए सभी जिला शिक्षा पदाधिकारियों तथा समग्र शिक्षा के जिला कार्यक्रम पदाधिकारियों को निर्देश दिया है कि जिले में शिक्षक वेतन मद में पूर्व से उपलब्ध राशि का जिला कार्यक्रम पदाधिकारी स्थापना से सामंजस्य स्थापित कर समीक्षा करें। राशि प्राप्ति के 24 घंटे के अंदर अक्टूबर का वेतन भुगतान कर राज्य कार्यालय को सूचित करें। बीईपी निदेशक ने चेतावनी देते हुए कहा है कि भेजी गई बारह करोड़ की राशि भुगतान में अनियमितता पाए जाने पर सारी जवाबदेही ज़िले के डीईओ और डीपीओ तथा डीपीओ की होगी दोस्तों। लाखों नियोजित प्रारंभिक शिक्षकों को अक्टूबर का वेतन भी 24 घंटे के अंदर दिया जाएगा दोस्तों। राज्य में समग्र शिक्षा के लाखों नियोजित प्रारंभिक शिक्षकों को गत अक्टूबर माह का वेतन भी 24 घंटे के अंदर मिलेगा दोस्तों, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं होने वाला है। ये सिर्फ आपको खुश करने के लिए ऐसी खबरें फैलाई जा रही है, लेकिन हकीकत ऐसा बिल्कुल भी नहीं है दोस्तों कि आपको 24 घंटे के अंदर अक्टूबर का वेतन मिल जाएगा, वेतन का भुगतान कर दिया जाएगा। जो लेटर जारी हुआ था दोस्तों सितंबर मंथ में भी यही चीज़ें कहा गया था कि जब राशि का आवंटन कर दिया गया है, ज़िले में भेज दिया गया है, तो 24 घंटे के अंदर सभी शिक्षकों को भुगतान कर दिया जाए, अन्यथा डी और डीपीओ के ऊपर कार्रवाई होगी। लेकिन 48 घंटे बीत जाने के बाद भी कहीं भी किसी भी शिक्षक को अभी तक वेतन का भुगतान नहीं हुआ है और कोई कार्रवाई कहीं नहीं की गई है दोस्तों। और ये जान लीजिए कि ये जो पैसा का आवंटन तो हो गया है, ज़िले में राशि आ गई है, लेकिन अभी आपको कम से कम 10 नवंबर तक इंतज़ार करना होगा दोस्तों। 10 नवंबर से पहले सभी को दो महीने का वेतन भुगतान हो जाएगा, उससे पहले होने की चांसेस बहुत कम है कि आज कल एक दिन दो दिन के अंदर हो जाएगा। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि ये 24 घंटे के अंदर हो जाएगा, जैसा कि यहाँ अखबार के माध्यम से कहा जा रहा है। तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि 24 घंटे के अंदर आपको वेतन का भुगतान होगा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। लेकिन तीन चार दिनों के अंदर हो जाएगा। 10 से पहले लक्ष्य है कि सबको वेतन का भुगतान कर दिया जाए। जो।